सभी को मेरा प्रणाम। दोस्तों, आप भी निडर हो सकते हैं, आप भी निडरता के साथ जी सकते हैं। निडर होना संभव है। वास्तव में हमारे समाज को जितना निडर व्यक्तियों की आवश्यकता है, उतना किसी और प्रकार के व्यक्तियों की आवश्यकता नहीं है। हमें एक निडर समाज की आवश्यकता है, क्योंकि एक निडर समाज ही न्यायप्रिय हो सकता है, एक निडर समाज ही न्याय दे सकता है और एक निडर समाज ही नैतिक हो सकता है। दोस्तों, यदि आपको कभी यह भ्रम है कि कौन सा व्यक्ति नैतिक है और कौन सा व्यक्ति अनैतिक, तो आपको मैं एक तरीका बता सकता हूं यह पता लगाने का। जो व्यक्ति जितना ज्यादा निडर हो, उसके नैतिक होने की संभावना उतनी ही ज्यादा है। अमेरिका में दोस्तों एक नॉवलिस्ट हुए थे, उनका नाम था अर्नेस्ट हेमिंग्वे। उनके नॉवेल्स के हीरोज को हम लोग एक नाम देते हैं और हम उन्हें कहते हैं अर्नेस्ट हेमिंग्वे कोड हीरो। ये कोड हीरो बड़ा विशेष शब्द है। अर्नेस्ट हेमिंग्वे के नॉवेल्स के जो हीरोज हैं वो साधारण व्यक्ति ही हैं। जैसे आपके जीवन की परिस्थितियां साधारण हैं, वैसे ही उनके जीवन की भी परिस्थितियां साधारण ही हैं। आपके जीवन की संलिप्तता जैसे साधारण है, वैसे ही उनके जीवन की भी संलिप्तता साधारण है। लेकिन एक चीज ऐसी है जो उन्हें बहुत विशेष बनाती है और उसीलिए हम उनको कहते हैं हेमिंग्वे कोड हीरो, और वो है उनकी सहनशीलता, उनका साहस और उनका आत्मसम्मान। सहनशीलता से ही साहस आता है और यदि आपके अंदर साहस है तो आपका आत्मसम्मान अपनी निगाह में ही बढ़ना शुरू हो जाएगा। और जिस जो व्यक्ति अपना सम्मान कर सकता है उसको कोई भी असम्मानित नहीं कर सकता, चाहे परिस्थितियां कितनी ही विपरीत हों। आप भी अर्नेस्ट हेमिंग्वे के कोड हीरो की तरीके से जी सकते हैं। आप भी कोड हीरो का जो ये मानक है उसको अपने जीवन में स्थापित कर सकते हैं। ऐसा करना संभव है। हेमिंग्वे कोड हीरो की तरीके से आप जी सकते हैं। और इसका कारण यह है क्योंकि किसी भी परिस्थिति में डर एक प्रतिक्रिया मात्र है, एक भावना मात्र है, लेकिन डर से मुकाबला करना कोई प्रतिक्रिया नहीं है, यह आपका फैसला है। और जब आप ये फैसला कर लेते हैं तो आपका जीवन बदलना शुरू हो जाता है। दोस्तों, एक स्विस साइकियाट्रिस्ट थे, उनका नाम था कार्ल गुस्ताव युंग। उन्होंने इस संदर्भ में बहुत ही महत्वपूर्ण वक्तव्य दिया है। वो कहते हैं, where is your fear there is your task. जिस वस्तु से भी आप डरते हैं बस वहीं पे आपको काम करने की जरूरत है। तो काम कैसे करें? तो रोज जिस वस्तु से भी आप डरते हैं, जिस परिस्थिति से भी आप डरते हैं, छोटे-छोटे कदम बढ़ा करके उसका मुकाबला करना शुरू कीजिए। कोई बड़ी बड़ा काम करने की कोशिश ना कीजिए। आप रोजमर्रा की अपनी जिंदगी के जो डर हैं उनको धीरे-धीरे फेस करने की का प्रयास कीजिए, तो आप पाएंगे कि आप डरते थे इसीलिए आपको लोग डराते थे, आप डरते थे इसीलिए आप परिस्थितियां इतनी डरावनी थी, आप डरते हैं इसीलिए आप डर को आकर्षित करते हैं। जब आप डर का मुकाबला करने लगेंगे तो आपके जीवन में एक आश्चर्यजनक बदलाव आएगा।
आपके जीवन की जो एंट्रोपी है वो नीचे गिरना शुरू हो जाएगी। आपकी जो अव्यवस्थित ऊर्जा है वो अव्यवस्थित ऊर्जा नीचे गिरना शुरू हो जाएगी। दोस्तों, तिब्बत में एक शंभला टीचिंग होती है, उसमें जो है ये बताया जाता है, एक उसके एक बड़ी महत्वपूर्ण कहानी है, एक राजकुमारी है, वो सपना देख रही है और एक राक्षस राजकुमारी को उसके सपने में दौड़ा रहा है। राजकुमारी पहाड़ी एरिया है, वहां पे एक तरफ खाई है, एक तरफ पहाड़ है। राजकुमारी सड़क पर दौड़ती चली जा रही है, राक्षस जो है उसको दौड़ाता चला जा रहा है। धीरे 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 राक्षस उसके करीब आता चला जा रहा है। अचानक सड़क बंद हो जाती है। अब राजकुमारी के पास आगे जाने का रास्ता नहीं है। राजकुमारी साहस इकट्ठा करके उस राक्षस से पूछती है कि तुम चाहते क्या हो? तो राक्षस ये बताता है, कहता कि ये तो आपका सपना है, आप बताएंगी कि मैं क्या चाहता हूं। दोस्तों, आप डरते हैं, इसीलिए डर का राक्षस आपको दौड़ाता है। अगर आप रुक करके ये फैसला करें कि आप डर का मुकाबला करेंगे, डर को फेस करेंगे, तो आप पाएंगे कि वही डर धीरे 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 आपकी ऊर्जा बन जाएगा। उसी डर के आगे आपकी ऊर्जा है, आपके जीवन की ऊर्जा उसी के पास छुपी हुई है। तो छोटे कदम बढ़ाएं, छोटे कदम बढ़ा करके आप अपने रोजमर्रा की जिंदगी को जो है आप ठीक कर सकते हैं, डर से आप मुक्ति पा सकते हैं। दोस्तों, जब आप डर का मुकाबला करते हैं तो ईश्वर भी आपकी सहायता करते हैं। परिस्थितियां कभी भी बिगड़ती नहीं है डर का मुकाबला करने वाले की। आप पाएंगे कि यदि परिस्थितियां बिगड़ती भी हैं तो डर से का मुकाबला करने से जो आपका सम्मान बढ़ता है, आत्मसम्मान जो आपका बढ़ता है, वो किसी भी परिस्थिति के बिगड़ने से जो नुकसान होता है उससे कहीं ज्यादा कीमती और कहीं ज्यादा मूल्यवान है। दोस्तों, जब आप की जीवन में निडरता के साथ जीने के अलावा और कोई दूसरा विकल्प नहीं बचता, तब आपको पता चलता है कि आप उतने कमजोर नहीं हैं जितना आप अपने आप को कमजोर समझते थे, और तब आपको अपनी शक्ति का पता चलता है। दोस्तों, इस वीडियो सीरीज में हम लोग और भी बात करेंगे कि डर का कैसे मुकाबला करना है, और हम लोग एक और विशेष चीज का बाकी बात करेंगे जिसे कहते हैं witnessing Consciousness या साक्षी भाव। साक्षी भाव एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका है जिसके द्वारा हम डर का मुकाबला कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो सीरीज को देखते रहिए, हम लोग नए वीडियोस के साथ आएंगे और साक्षी भाव के द्वारा डर का मुकाबला करने का रास्ता निकालेंगे। धन्यवाद दोस्तों।